आप पंजाब आए और खाना खाना खाए तो आपका टूर बेकार है अब हम लोग यहां पर रुके हैं अम्मी आ गई है अर्चना भूब के हमारे बहुत दाथ दिखा रही है है कि अधंडे अधंडे रहे हैं माई को बैंगन खाने यहां के यहां के लंगर मैं होके मैं ने सुना दाबे-मामी बूल रहे थे लंगर में बढ़िया है आज लंगर भी पालिया अस्तिने गुर्दवारे में बहुत बढ़िया बहुत हम लोग भागिशाली हैं कि गुर्दवारे में हमने लंगर पाया वाइगुरू की जैड़ दाबे पे खाना खाने के बाद अब हम लोगों की बस निकल चुकी है और सीधी प्लानिंग है हम लोगों की हरिद्वार पूरी रा ट्रैवल करने के बाद में हम लोग हरिद्वार रुकने वाले हैं भागी रहे भागी रहे तब से चली रहे बस डाबे पे खाना खाने के लिए रुके और उसके बाद में सीधा आपसे मिलते हैं आप हरिद्वार में सब लोग बहुत ठक और बच्चा पार्टी तो सो भी गई है क्योंकि हम लोग कंटिन्यूम रेस्टर में पूरा दिन ट्रैवल कर रहे थे हम मिलते हैं आप से हरिद्वार और ये देखिए सुबह जब हम लोगों की आँख खुली तो ये बादलों की गड़गडा हट बिजली चमक रहे हैं बारिश इतनी भेंकर है बहुत भहेंकर बारिश है और बारिश की वजह से ट्रैफिक बहुत है और संडे का दिन होने की वज़े से बहुत ज़ादा भीड़ है और हम लोग कहां तो गर्मी-गर्मी जिल ना रहे थे और यहाँ पर अब बारिश बारिश हो गई सुबह आख खुलते ही बारिश पूरा प्लान की चौपट हो गई ये देखे थोड़ा दिन निकला है और हर्याली खुबसूरती तो सब दिख रही है बट अभी हम लोग मुसीवत में फस टाइब गए हैं कि अब क्या करें मतलब अब हमारा प्लान तक गंगाजी के हट पर सीधा पहुँचने का नहा के फिर आगे का प्लान था बट यहां तो सब अस्त्वियस्त हो गया बारिश की वज़े से चारों तरफ देखो बारिश ही बारिश दिख रही है और उपर से ट्रैफिक ने बहुत दिमाग खराब कर रखा है ट्रैफिक बहुत है संडे की वज़े से अन्सियार के सब लोग आये हुए है अभी हम लोग हरकी पॉड़ी की तरफ जा रहे है अब जब हरकी पॉड़ी की तरफ हम लोग पहुँचे हैं तो पार्किंग में आप देख सकते हैं चारों तरफ पानी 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 से भरे हुए मतलब पूरा पार्किंग पानी से भरे हुए तो आप समझनी आ रहा है आप क्या करें अब तो हमें और एक तरह से मुसीबत लग रही है हाना एक तो पार्किंग नहीं दिख रही है यह प्रॉपर जहां हम उतर सकें कपड़ उतार सकें बारिश कंटिन्यू पड़ रही है और रोड पे बहुत ट्रैफिक है अस सुबह पहुंच गए लोग दिल ये NCR से चलके जो आने वाले थे तो बड़ा ही मतलब सब डिस्केशन चल रहा है कि क्या करें क्या नहीं करें बैक टू हम लोग आ गए सीधा होटल और अब होटल में रुक के फिर आएका प्लान करेंगे वापस होटल की तरफ जा रहा है अब होटल से हम लोग घंगाजी के लिए सतनाम साक्षी घाट पे क्योंकि हरकी पॉड़ी पर बहुत भीड़ है गाड़िया पार्क नहीं हो रही है हम लोग बहुत परिशानी में थे क्योंकि एक महाँ पे बारिश की वेशन सारा सेडीन दुगड़ गया है गाटों पे पानी आके सुबह के टाइम में चला गया था उपर तक पानी आ गया था जो आपको दिखाती हूं में आ गया अभी आगे चलो थोड़ी आगे सब्सक्राइब तो याद ना कितना बड़ी मंद्र हां कि आए कि आए कि पीछे बार्बर साड़ अख्षा है वाजी तक यहां पानी था अब पीछे बार आगे तो पेंद्ली का सारे बाट बन देखाए लुड़ी अब धर यह है अब यहीं यहाँ पीछे हूँ होगा यहां भोले बाबा के दर्शन कर लिए और सब लोग डिसकेशन कर रहे हैं कि उपर तक पानी आया था रेलिंग पर पूरा कच्रा लप्टा हुआ देख रहे हैं वहां तक पानी आ गया था ऐन कि दर्शन करते हैं कि अ क्या हुआ रहे हैं कि अ क्या कुछ जो जा रहे हैं कि दर्शन करते हैं कूड़ों उपर तक लटक रही हैं यहां पर डीड कि चलत हुए यहां पे बाई डिसक्षिन चल रहा है आप रेलिंग देख रहा है यह वाली रेलिंग्स एगहाट है बहुत ही सुन्दर घाट है हम लोग ने पहले भी श्नान किया है पर यहां पर ऊपर तक कच्रा आ गया यहां पे पन्या लटक रही है चारों तरफ से गंदा पानी सब उसी में जा रहा है गंगाजी में योगी बारिश पड़ी है कुछ करी नहीं सकते पूरी गंगाजी उपर उफान तक है और साकर भी नहीं दिखाई दे रही है प्लस सीडिया में दिखाई दे देनके रही है अई इस चक्कर में हमने प्लान किया के अप जैसे भी हो हर्की पोरी की तरफ चलते हैं दुबारा हम लोग ने बस मंगाई बुलाई घात पे और फिर बस में बैठे व्लौन9 फिर बस बैठे हैे यहां पर गंगामई अपने पूरे उफान पर है वतारे चाराम जहां जहां हम गए वहाँ कहीं पर भी बारिश नहीं थी हर द्वार में आप खुलिए तो हमें बारिश दिख्षी है बता रहे है उपर पहाड़ों में बहुत बारिश हुई जिसकी वजह से बहुत आधा पानी गंगाजी में आगया है तो हम लोग जा रहे हैं घेके पोड़े की तरफ कितना खुबसूरत मंसा देवी दिख रही है उपर जैम आता दी और आप देख सकते हैं चारों तरफ हर्याली हर्याली एक तम खुबसूरती दिख रही है चारों तरफ पार्किंग फुल दिखेंगी आपको और अब हम लोग घाट की तरफ पहुंच गाएं यह दिखाती हूं आप कितने उफान पर यह देखो यह देखो कितनी तेज बहरी गंगाजी अभी और फ्लाइवर देख रहो रिशी के कनेक्ट करने वाला फुल है एक दम ट्रैफिक पूरा रहें रहें के चल रहा है अब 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 चना हमारी केचला है आप अब घंड़ मानी आसलिए लिए वहां से छोड़के धर आगे हम अब कि पॉरी परा आएखिया आएफ पॉल्ट बाबागा कि पुटिपूरी की अच्छिए आपने को सब्सक्राइब तेक्षी तेक्षी दो हुआ हैं सबी खटेन है Hearts हें पूरी फामले घट्टी होगह यहें पहां कि रवी हम दो अने की तैयारिकर रहा ह्हा कुछ वेasses ही की वेसी कर दो तो इस्माल सथाय कैंट सेक्षी लंडे कर पहें हां है अगनागा मीन cafeteria भागां बनाल Awwёт मतलब छोड़ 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 पौदे भी भैके आ रहा है ऐसा लग रहा है जैसे कि पीछे बहुत जादा तेज पारिश हुई है और फिर भी भक्तों के उत्सामें कोई कमी नहीं है सब लोग गंगा जी नहाने के त्यारी कर रहे हैं देखो नहाने भी लगएं सब लोग काफी लोग नहाने भी लगएं यह देखो पच्चा पार्टी उतर गए पानी में और ममी मारी और माई समना रहा है गंगा जी यह देखो बच्चे भी नहां रहे हैं यहां पर इन लोकुट ठंडी ने लगए सही में बहुत ठंड थी बहुत ठंडा पानी मतलब ऐसा लग रहा है कि बापरिपा का लो हो यह नहां लिये अब हमने इधर नहां रहे पहले दूसर रिखाट पर आगए न देखो यह अटचना और माई तो हमारी निकल ही निरे भाई धर्वी बहुत नहां यह लोगों धर्वी बहुत नहां रहे हैं इन लोगों को तो बिलकुल भी ठंडी नहीं लग रही है और यह देखो यह देखो बरॉन और पिंदर और शिवानी भाई यह भी कूद के नहा रहें सब खूब ठंडे पानी में और जैनत को तो बिलकुल भी ठंडर नहीं लग रही है अरे अरे मुझे तो देख की ठंडर लग रही क्योंकि मैं एक बार नहाली हूं अब दो बार नहाने की हिम्मत नहीं हो रही है कि अवारी मेरी बारी बापरी मैंने भी हिम्मत दिखाई दुबारा नहाने की तुना ठंडा पानी है न मैं क्या बता हूं बहुत ही ठंडा पानी है और मैं सोच रही हैं बहुत बैट बैट के काम चला लूँ है लोग इतना इसे मुझे बहुत मोटीवेट करीये का मैं बढ़ी है और मुझे तो डूब की मारने की हिम्मत नहीं और ही घवराय ठोड़े यह बहुत तेज यह देखो और चनागों देखो क्या भेंकर डूब की लगा रही हो अब यह मुझे डूब की लगा रही और बाप रहे हैं ओ बहुत ही धंडा पानी एकदम चुबने वाला यह देखो प गंगाजी नहां के हम लोग निकल गया हैं सब लोग और यहां से गंगाजी से निकलने का बहुत जल्दी का मतलब यह है कि अब मुझे अचानक से निकलना पड़ रहा है मेरा टाइम यहां पर खतम हुआ सब लोग बिचारे अपना गंगाजी नहां बहुत जल्दी-जल्द करने नहीं तो लोग आराम करते पहले फिर आराम से गंगास्नान करते पर अब क्या करें मुझे मुंबई बापस जाना पड़ रहा है यहीं से हरे दौर से टूर खतम करके क्या हुआ है कि अव यहीं तो अब सब गया है कि सब के साथ मैं भी होटिल की तरफ खर Tilt की तरफह मूव कर जist ध्यूरी जल्दी जल्दी वहीं सब जाना जाना चलबाया है इसलिए खलता है यह देखे कितना खुबसूरत देख रहा है यहां से जो मिट्टी वाली गंगाजी देख रहे थी वो तो देखी नहीं रही है यहां से बहुत खुबसूरत दिख रहा है सब कुछ अच्छा लग रहा है यहां से देखके बहुत ही खुबसूरत देखिए बहुत अच्छा लगा यहां पर आके और गंगा जी मिश्नान करके भी बहुत अच्छा लगा हम लोग निकल नहीं मैं निकल नहीं यह लोग कंपिनू कर रहा है वह आज चार इंगे ठीक है चुक्किए नमस्ते तुमारा विटा ही है वहारा वाथ यालिया मैंने अ उप्त जा मारो आज पर बाइद इस चलो भाई बाई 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 टार राइ बाई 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 जे लिंडा बैया जे लिंडा बैया चलाव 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 बाइज लिए फाइनली इमोशनल होते हुए भारी मन के साथ मैं हरतवार से निकल गई हूँ और मैं पहुंचूंगी नौइडा भी बहुती बुरा लग रहा है सब को एक से छोड़ते हुए टूर बीच में और मैं नौइडा पहुंच गई और नौइडा से भी मैं निकल रही हूं अभी एरपोर्ट की तरफ कुल्वन जी मुझे ड्रॉप करने जा रहे हैं बहुत ही बेकार लग रहा है क्योंकि मैंने टूर बीच में चोड़ा है पूरी फैमली कंटिन्यू टूर कर रही है और खुद को बहुत ही ब्रॉणा लग रहा है एमोशनली मैं तो रूह नहीं लगी थी अब यह देखो नौइडा एक्स्टेंशन से गुजर रहे हैं यह नौइड एक्स्टेंशन लगी नहीं रही नौइड एक्स्टेंशन है इस जगमक जगमक दिख रहा है और रात में भी इतनी भीड गूम फितना दूम धराका और अब मैं जा रही हूं बैक टू वर्क सुबह मेरी एक मीटिंग है बहुत जरूरी इसलिए मेरा पहुंचना बहुत जरूरी है ग्यारा बजे तक मुंबई तो मैं निकल गई हूं फिर मिलेंगे क्या करें अब एक पहुंच गहीं हूं मैं भी अब देखिया एरपोट पे आ रहे हैं भी अब अब कुलवन जी को गुद्बाइब बोल दिया है और उनको गुद्बाइब बोल रहे हैं और अगली वीडियो में मिलते हैं मुंबई आपसी जा मुंबई मिलेंगे हम आपसी बाइ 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 करहर गांगे